नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला, आपके साथ मैं हूँ अक्षय अग्रवाल। हिमाचल प्रदेश में बिजली सब्सिडी बंद करने में अभी वक्त लगेगा। उपभोक्ताओं के चयन को लेकर बिजली बोर्ड प्रबंधन अब उलझ गया है। सरकार ने इनकम टैक्स देने वालों को बिजली की दरों में सब्सिडी नहीं देने का फैसला लिया है। बोर्ड के पास अब तक इस प्रकार की कोई भी जानकारी नहीं है कि कौन-कौन उपभोक्ता आयकर के दायरे में आते हैं। पिछली सरकार के समय शुरू की गई 125 यूनिट तक प्रति माह निःशुल्क बिजली भी अब इनकम टैक्स नहीं देने वालों को ही मिलने वाली है। ऐसे में उपभोक्ताओं का चयन करना बोर्ड के लिए मुश्किल भरा काम बन गया है। बीते दिनों हुई कैबिनेट बैठक में सरकार ने राज्य के धनधान्य उपभोक्ताओं को बिजली दरों में दी जा रही सब्सिडी को बंद करने का फैसला लिया था। बाकी उपभोक्ताओं को भी अब एक परिवार एक मीटर के आधार पर ही सस्ती बिजली देने का निर्णय हुआ है। सरकार ने सस्ती बिजली देने के लिए उपभोक्ताओं का चयन करने को राशन और आधार कार्ड नंबर से बिजली मीटर लिंक करने का फैसला लिया है। 125 यूनिट की फ्री बिजली योजना बंद होने से करीब साढ़े दस लाख उपभोक्ता इस योजना से बाहर हो जाएँगे। जयराम सरकार ने साल 2022 में 14 लाख उपभोक्ताओं को निःशुल्क बिजली योजना से लाभान्वित किया था। सुक्खू सरकार के नए फैसले से अब करीब साढ़े तीन लाख घरेलू उपभोक्ता ही प्रति माह 125 यूनिट की निःशुल्क बिजली का लाभ उठा सकेंगे। इसके अलावा एक उपभोक्ता को सिर्फ एक बिजली मीटर पर ही सब्सिडी मिलेगी। अगर किसी उपभोक्ता के नाम पर ज्यादा बिजली कनेक्शन होंगे तो एक को छोड़कर बाकी पर महँगी बिजली दरों के हिसाब से ही शुल्क चुकाना पड़ेगा। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश में 22 लाख से ज्यादा घरेलू उपभोक्ता हैं। बिजली की खपत के हिसाब से हर स्लैब में इन उपभोक्ताओं को सस्ती बिजली मुहैया करवाने के लिए सरकार की ओर से बोर्ड को सब्सिडी दी जाती है। प्रदेश में ऐसे कई घरेलू उपभोक्ता हैं जिनके नाम पर एक से ज्यादा बिजली मीटर लगे हुए हैं। प्रदेश सरकार ने आर्थिक को मजबूती देने के लिए एक उपभोक्ता को एक ही बिजली मीटर पर सब्सिडी देने का फैसला किया है। उपभोक्ताओं के आधार नंबर से बिजली मीटरों को जोड़ने के लिए ऊर्जा विभाग ने सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग से लाइसेंस लिया है। प्रदेश में होने जा रही नई व्यवस्था से मुख्य शहरों के मकान मालिकों और झुग्गी मालिकों की परेशानियाँ बढ़ने वाली है। राजधानी शिमला सहित मुख्य शहरों में मकान मालिकों ने नई फ्लैट किराए पर दिए हैं। इन फ्लैट्स में लगाए बिजली मीटर मकान मालिकों के नाम पर है। इसी तरह मैदानी जिलों, विशेषकर औद्योगिक क्षेत्रों के आसपास भूमि मालिकों ने झुग्गियाँ बसाई हैं। यहाँ भी भूमि मालिकों के नाम पर बिजली मीटर लगे हुए हैं। बिजली सब्सिडी बंद होने से ऐसे उपभोक्ताओं की जेब ढीली होगी, लेकिन इस योजना को लागू करना बोर्ड के लिए आसान नहीं दिख रहा है। बोर्ड के अधिकारियों का कहना है कि हर महीने 125 यूनिट तक निःशुल्क बिजली का लाभ लेने के लिए उपभोक्ताओं से आवेदन भी मांगे जा सकते हैं। इस दौरान उपभोक्ताओं को खुद आकर यहां आयकर के दायरे में नहीं आने के प्रमाण भी देने होंगे। हालांकि एक मीटर पर एक परिवार को ही सब्सिडी देना बोर्ड के लिए अधिक मुश्किल कार्य भी नहीं है। बोर्ड अपने सॉफ्टवेयर से ये खुद देख लेगा कि एक नाम और एक आधार कार्ड पर किस उपभोक्ता के नाम पर कितने मीटर लगे हुए हैं। इस जानकारी को जुटाने के बाद सिर्फ एक मीटर पर ही सब्सिडी दी जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहें अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।